वेल, तो डीसी की एक के बाद एक कई सारी मूवीज जैसे कि ब्लैक एडम, फ्लैश, शज़ैम 2 और ब्लू बीटल जैसी मूवी फ्लॉप होने के बाद अब दिसंबर में आने वाली है Aquaman and the lost kingdom, जिसका पहला टीजर लॉन्च कर दिया गया है। और इस 30 सेकंड के टीजर में ही कई सारी औसम चीजें थी, जैसे कि ये अंडर वाटर चीता, उसके बाद ब्लैक मेंटा का नया ट्राइडेंट। वेल तो ऐसे ही और भी कई सारे हिडन डिटेल्स हैं जो कि इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, सो बने रहिए वीडियो के एंड तक। तो इस टीजर की शुरुआत एक्वामैन मूवी के उसी सीन से होती है जहां पर एक्वामैन पहली बार अपनी माँ से मिलता है। उसके बाद हम वही ट्रेंच आर्मी को देखते हैं जिसको एक्वामैन की मां की बलि चढ़ाया गया था। लेकिन यहाँ पर नोटिस करने वाली बात यह है कि एक तरफ ब्लू रोशनी है और दूसरी तरफ रेड रोशनी है, जिसमें से ब्लू रोशनी अच्छाई का प्रतीक है और रेड रोशनी बुराई का प्रतीक है। और अगर आप गौर करोगे तो यहाँ पर ट्रेंच आर्मी उसी रेड रोशनी में से ही निकल रही है। उसके बाद यहाँ पर हम एक्वामैन को उसके किंग वाले सूट में देख सकते हैं और इस जगह को अगर आप गौर से देखोगे तो ये किसी प्रिजन जैसा लग रहा है और मेरे ख्याल से ये वही जगह होगी जहाँ पर एक्वामैन के भाई को कैद करके रखा होगा। और अगर आपको याद होगा तो ब्लैक मेंटा और एक्वामैन का भाई दोनों ही एक्वामैन को मारना चाहते थे, तो हो सकता है कि यहाँ पर ब्लैक मेंटा आकर एक्वामैन के भाई को कैद से आजाद करेगा और फिर एक्वामैन और उसके भाई के बीच अच्छी खासी फाइट देखने को मिलेगी। उसके बाद यहाँ पर हम एक बड़ा सा ऑक्टोपस जैसा इंसानी मशीन देख सकते हैं जो कि एक्वामैन के भाई को पकड़ने के लिए आया हुआ है। और अगर आप ध्यान दोगे तो इस इंसानी ऑक्टोपस में एक आदमी बैठा हुआ है जो कि इस ऑक्टोपस को ऑपरेट कर रहा है और मोस्ट प्रोबेबली यह मशीन ब्लैक मेंटा का ही होगा। उसके बाद इस सीन में हम ब्लैक मेंटा के फेस पर एक निशान देख सकते हैं जो कि एक्वामैन 1 मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन में दिखाया गया था। और यहीं पर ब्लैक मेंटा एक्वामैन को मारने और उसकी सारी चीजों को डिस्ट्रॉय करने की बात कर रहा है। और इस वाले सीन में हम देख सकते हैं कि ब्लैक मेंटा ने एक्वामैन के घर को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर दिया है। लेकिन इससे जस्ट पहले इस शॉट में अगर आप गौर करोगे तो जब एक्वामैन अपने घर को बचाने के लिए आता है तो उसके पीछे उसकी माँ भी आती है। और इस वाले सीन में हम एम्बर हर्ड के कैरेक्टर को भी नोटिस कर सकते हैं। उसके बाद इस सीन में हम एक्वामैन की माँ को एक्शन में देख सकते हैं और इस वाले सीन को देखकर मुझे वंडर वुमन 2 की चीता का याद आ गया। वैसे इस वाले सीन में हम यहाँ पर और यहाँ पर उसी इंसानी ऑक्टोपस को भी देख सकते हैं जिसे हमने इस वाले सीन में देखा था। उसके बाद इस वाले सीन में उसी दाखिली पुल पर अटैक हो रहा है जिससे होकर अटलांटिस के अंदर जाते हैं और मोस्ट प्रोबेबली यह अटैक ब्लैक मेंटा ही करवा रहा है। फिर इस सीन में हम एक्वामैन और ब्लैक मेंटा के बीच फाइट होते हुए देख सकते हैं। लेकिन क्या आपने नोटिस किया कि यहाँ पर ब्लैक मेंटा के पास भी ठीक वैसा ही ट्राइडेंट है जैसा कि एक्वामैन के पास है? और मुझे ऐसा लग रहा है कि ब्लैक मेंटा ने वो ट्राइडेंट उसी टेक का यूज करके बनाया होगा जो टेक एक्वामैन के भाई ने ब्लैक मेंटा को दिया था। वैसे ये मूवी इसी साल दिसंबर में रिलीज होने वाली है और इसका पहला ट्रेलर 2 या 3 दिन में आ जाएगा। अब देखना यह है कि डीसी की डूबती हुई नैया को एक्वामैन इस सबमरीन की तरह पार लगा पाता है या नहीं। वैसे ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना और ऐसी और वीडियो देखने के लिए फटाफट इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करते हुए जाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep watching and take care.